नमस्कार, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs में। दोस्तों, मैं हूँ भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, समुद्र शास्त्र के ये अंक अपनी ही यूट्यूब के चैनल GO vlogs पे। एक मेल हथेली है हमारे सामने और हथेली का आकार पूरी तरह से आयताकार है। देखिएगा, जो आपका करियर का मामला है, जो आपका करियर रहने वाला है, उसमें मस्तिष्क से कार्य करने से ज़्यादा काम चलेगा, मस्तिष्क से कार्य करने वाला करियर रहने वाला है, या बोलने से ज़्यादा काम चलेगा, शारीरिक मेहनत की ज़रूरत कम पड़ेगी। इस प्रकार की आपका जो है करियर को यहाँ पे बता रहा है। दूसरी बात अब यहाँ पे देखें, जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से ही अचानक तरक्की की योग बन रहे हैं। उससे पहले कहीं ना कहीं जो है चालीसवें और इकतालीसवें वर्ष तक संघर्ष के योग दिखाई दे रहे हैं। बहुत ज़्यादा परिवर्तन नहीं दिखाई दे रहा है। कभी उतार चढ़ाव रह सकता है, कभी जो है कलह योग बन रहा हथेली में, उसके कारण परेशान रह सकते हैं। सूर्य अस्त भाव में है, जिसके कारण प्रयास जो है ज़्यादा सफल होने की संभावना को नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन जीवन काल का बयालीसवां वर्ष आपके लिए बहुत अच्छी सौगात लेके आएगा, सफलता के नए दरवाजे खोलेगा और आपके जीवन को कहीं ना कहीं पूरी तरह से बदल देगा। और जीवन में जहां खुशियां आएंगी वहीं उत्साह के भी सर्जन होगा और दिमाग से बहुत अच्छा कार्य आप करने लगेंगे और इसका प्रभाव आपके व्यक्तित्व पे पड़ेगा, आपकी मानसिक स्थिति पे पड़ेगा, आपके पारिवारिक जीवन पर भी इसका बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ेगा और एक सकारात्मक प्रभाव निश्चित तौर पे पड़ने वाला है। फिलहाल देखिएगा वर्तमान स्थिति और कब तक ये स्थिति दिखाई दे रही है। आप यहाँ पे देख रहे हैं आपकी जो ये रिंग फिंगर है पूरी तरह से झुकी हुई है और आपकी मिडिल फिंगर की तरफ। आपके अंदर सूर्य के नैसर्गिक गुणों के कारण यश पाने की बहुत तीव्र इच्छा है, अपने करियर में विस्तार पाने की बहुत तीव्र इच्छा है और कहीं ना कहीं एक प्रतिष्ठित मान सम्मान वाला जो है जीवन पाने की इच्छा भी बहुत ज़्यादा दिखाई दे रही है। ये इसका झुकाव बता रहा है। लेकिन आप इसके नीचे का भाग को देखेंगे, जिसको हम कहते हैं सूर्य का पर्वत, ध्यान से देखें तो यहाँ पे जो है इस प्रकार से कटकटाव की स्थिति रहती है।
ऐसे व्यक्ति लाख कोशिश करने पर भी ऐसे लोगों को पिता का सहयोग पूरी तरह से नहीं मिल पाता है। लाख कोशिश करे, अपना हंड्रेड परसेंट दे दे, सब कुछ होते हुए भी निश्चित रूप से जो सरकारी लाभ है, सरकार द्वारा लाभ है, वो ऐसे व्यक्तियों को नहीं मिल पाता है, क्योंकि सर क्या है, सूर्य बकरी है, ठीक है ना। दूसरी बात है, अगर सूर्य बकरी है और कमजोर है, पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है, तो जो प्रयास आप कर रहे हैं वो पूरी तरह से सफल नहीं हो पाते हैं। और यहाँ पे घटित भी हो रहा है, आप लाख प्रयास कर रहे हैं लेकिन आपके वो प्रयास पूरी तरह से सफल नहीं हो पा रहे हैं। आपके अंदर बहुत अच्छी क्वालिटी है, योग्यता है, चाहे वो शैक्षणिक योग्यता हो, चाहे वो किसी भी प्रकार का एक्सपीरियंस हो, बहुत अच्छा है। शैक्षणिक योग्यता भी बहुत अच्छी है आपके अंदर। आपके अंदर जो है जो काम करने का जज्बा है वो भी बहुत सुंदर है, लेकिन कहीं ना कहीं क्या होता है, क्वालिटी अच्छी है, योग्यता अच्छी है, लेकिन वो पूरी तरह से प्रैक्टिकल रूप में उभर कर नहीं आ पा रही है, उसका फायदा नहीं ले पा रहे हैं, वो निखर करके नहीं आ पा रही है। और ऐसी स्थिति में जो परिश्रम आप कर रहे हैं, जो मेहनत का आप कर रहे हैं, सूर्य के कारण, सूर्य के बकरी और सूर्य के कमजोर होने के कारण आपकी हथेली में उसका जो पूरा श्रेय है, जो पूरा क्रेडिट है, वो आपको नहीं मिल पा रहा है। और आप अगर व्यापार कर रहे हो, व्यापार की स्थिति में हो, तो वो विस्तार, वो फैलाव, वो नाम यश, वो ब्रांड नहीं बन पा रहा जिसके लिए आप व्यापार में गए हो। ऐसे में पहले तो नौकरी मिलना बहुत मुश्किल होती है। अगर मिल भी गई, व्यक्ति वो ग्रोथ नहीं कर पाता है जिसके लिए उसने अपने आप को खपा लिया हो। और एक चीज ध्यान रखिएगा, सूर्य कभी भी इस प्रकार से हो और सभी ग्रह कितने भी अच्छे हों, लेकिन एक सहजता से, एक सरलता से रास्ता आपको नहीं मिल पाएगा। क्यों? क्योंकि सूर्य पूरी तरह से ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर पा रहा है, ऊपर से बकरी है। इसका मतलब क्या है? कहीं ना कहीं आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है, जिसके कारण कुछ चीजें अनबैलेंस है और उसमें भी शारीरिक स्वास्थ्य।
शारीरिक स्वास्थ्य क्या है? ये हड्डियों का मालिक है। विटामिन डी इसी से मिलता है तो हड्डियों का मालिक है, ठीक है ना। ऐसे में ये नेत्र रोग को भी देता है, आंखों में चश्मा वगैरह चढ़ सकता है या हड्डियों का रोग देता है, ठीक है ना। इसके लिए व्यक्ति परेशान रहता है या क्या करता है, पेट की समस्या देता है। और ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर हो तो टीबी की समस्या भी व्यक्ति के अंदर आ जाती है। तो इनमें से कोई ना कोई एक शारीरिक समस्या आपके जीवन में जरूर है, ये सूर्य बता रहा है। दूसरी बात है, शारीरिक स्वास्थ्य के अलावा जीवन की वास्तविक खुशहाली, उत्साह, जीवन की ऊर्जा, ये चीज़ें आपसे दूर हैं, इनकी आपको चिंता करनी पड़ रही है, ये हमेशा आपके साथ नहीं है। क्यों? क्योंकि सूर्य यहाँ पे जो है ऊर्जा प्रोवाइड नहीं कर रहा है प्रॉपर तरीके से, जिसके कारण आपके जो शारीरिक चक्र हैं वो सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में नहीं है। क्या करना चाहिए? विधिवत तरीके से, अनुशासनात्मक तरीके से, दिए हुई विधि के अनुसार दिव्य सूर्य क्रिया ऐसे लोगों को निश्चित तौर पे करनी ही करनी चाहिए, लेकिन उसमें एक्स्ट्रा कुछ नहीं करना चाहिए अपने मन से। जिस विधि से क्रिया दी गई है उसी विधि से करना चाहिए। मैं ऑडियो के माध्यम से पर्सनल आपके व्हाट्सएप नंबर पे सूर्य क्रिया दे रहा हूँ, दिव्य सूर्य क्रिया। अगर आप प्रॉपर तरीके से करते हैं, उसमें विघ्न बाधा नहीं आती है और आप एकाग्रचित्त होकर आलस्य को दूर रखकर करते हैं तो निश्चित रूप से ये चीज आपके लिए एक अमृत, एक वरदान साबित होगा। धीरे धीरे उस क्रिया के कारण आपके जो शारीरिक चक्कर हैं सूर्य के चक्रों के साथ परस्पर तालमेल में आ जाएंगे, जिसका प्रभाव जीवन के तमाम आयामों पे पड़ेगा। जहां आपकी शारीरिक सेहत बहुत अच्छी हो जाएगी, वहीं कहीं ना कहीं आपका मानसिक संतुलन परफेक्ट होगा और आपका जीवन कहीं ना कहीं सहजता से चलने बैठ जाएगा। फिर चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो, मानसिक स्वास्थ्य हो, चाहे जीवन की वास्तविक खुशहाली हो, जीवन का उत्साह हो, ऊर्जा हो, इन चीज़ों की आपको चिंता नहीं करनी पड़ेगी, ये हमेशा आपके साथ रहेंगी। अब भाई ये सूर्य क्रिया क्या है, इसका मतलब है क्या है? देखिएगा, सूर्य क्रिया का जो वास्तविक मतलब है वो है अपने भीतरी सूर्य को जागृत करना, क्योंकि आपके अंदर भी एक सूर्य है, वरना आप शरीर का तापमान कभी भी कायम नहीं रख पाते। ये यहाँ पे बता रहा है। तो सूर्य को बहुत सुंदर करेगा, अच्छा करेगा, चीजें बेहतर रहेंगी। दूसरी बात अगर यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखिएगा, ये आपका चंद्रमा का क्षेत्र है, ठीक है ना, चंद्र क्षेत्र, ठीक है। ये अनबैलेंस है, यहाँ पे बहुत ज़्यादा यहाँ पे उठा हुआ है, यहाँ पे जो है अनबैलेंस है एक तरह से, जो एक्चुअल होना चाहिए नहीं है। और इसमें लाल एक जो है तिलनुमा है। जब ये इस प्रकार से बनता है ना, या इसमें कभी इस प्रकार से जीरो का आकार का वक, वक्री, ये जिसको हम कहते हैं वृत्त, ये चिन्ह बने, या इसमें जो है ये अनबैलेंस हो और इसमें तिल हो लाल वाला या काला वाला, तो ये कलह योग बनाता है। ऐसा व्यक्ति जो है सदैव कलह से पीड़ित रहता है। क्या ये चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा, मन, व्यक्ति की मन की दशा कभी ठीक नहीं रहती है, ठीक है ना। और ये भी मनी कभी जो है माँ बाप हो तो माँ बाप से कलह होती रहती है, दाम्पत्य जीवन में भी कलह होती रहती है, दाम्पत्य जीवन भी कोई खुशनुमा नहीं रहता है। अगर परिवार का कोई और सदस्य हो, कहीं ना कहीं ऐसा व्यक्ति अपने जीवन काल में कलह से पीड़ित रहता है, जब तक कलह योग बना रहता है। हमेशा कलह से ऐसा व्यक्ति बहुत ज़्यादा दुखी रहता है, बहुत ज़्यादा पीड़ित रहता है। और जब ये अनबैलेंस हो, साथ में शुक्र भी इससे ज़्यादा उठा हुआ हो, ये साधारण हो जैसा आपका है शुक्र उठा हुआ है और ये कलह योग बना रहा हो, तो व्यक्ति का मन हमेशा गड़बड़ रहता है। ऐसे में व्यक्ति मानसिक संकटों और कठिनाइयों से जूझता है, मानसिक परेशानी से ग्रसित रहता है। तनाव की स्थिति, डिप्रेशन की स्थिति को ये दिखाता है। और ये जातक कई बार बहुत ज़्यादा भावुक हो जाता है, कई बार बात बात पर आंख से आंसू बह जाते हैं ऐसे लोगों के। कई बार इमोशनली भी बहुत ज़्यादा परेशान हो जाता है। और चंद्रमा इस प्रकार से हो तो मन अच्छा नहीं रहता है व्यक्ति का। और मन से सीधा जुड़ा हुआ है हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम, जहां सूर्य नेत्र रोग दे सकता है, वहीं सूर्य जो है हड्डियों की प्रॉब्लम दे सकता है या पेट की प्रॉब्लम दे सकता है, वहीं ये ये भी पेट की प्रॉब्लम को बढ़ा सकता है। तो इसका ध्यान रखना चाहिए। और विशेष बात है, जब चंद्रमा अनबैलेंस हो तो ज़्यादातर मामले में मैंने ये देखा है कि ऐसे लोगों को माँ का सुख वास्तव में प्राप्त नहीं होता है और नींद आने में बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। सुख पाना थोड़ा कठिन हो जाता है, ये इस चीज़ को बताता है। अब यहाँ पे देखिएगा, एक चीज़ और देखिएगा, एक तिल अन्य जगह भी जो है दिखाई दे रहा है। आपकी ये मस्तिष्क की रेखा है, बहुत सुंदर है। कल्पना बहुत ज़्यादा करेंगे, कल्पना शक्ति बहुत सुंदर रहेगी, सोचने की शक्ति बहुत सुंदर रहेगी।
अपने जीवन काल में निश्चित रूप से जो है सकारात्मक सोच को ये जन्म दे रही है, विवेकवान व्यक्तित्व को जन्म दे रही है। हर समय कुछ न कुछ सोचते रहेंगे, जीवन काल के लिए सुंदर और अच्छी योजनाएँ बनाते रहेंगे, इस और भी ये इशारा कर रहा है। लेकिन ऐसा व्यक्ति ना जब बृहस्पति इस प्रकार से साधारण हो और शनि की तरफ झुका हुआ हो और ये सीधा चंद्रमा की ओर आए, चंद्रमा अच्छा ना हो, तो क्या होता है, ऐसे व्यक्ति प्रायः बहुत ज़्यादा सोचते रहते हैं और ज़्यादातर हमेशा कल्पनाओं में डूबे रहते हैं। इनका जो मन है ना वो एकाग्रचित कम हो पाता है। लेकिन एक समय आता है श्रेष्ठ सफलता को अर्जित करते हैं, लेकिन मन बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में डूबा रहता है। ये, ये ज़्यादातर आलसी बनाता है व्यक्ति को, केवल कल्पनाओं में ही जीवित रखता है व्यक्ति को। तो इसके लिए क्या करना चाहिए? मस्तिष्क रेखा का मतलब है जो परिचायक है बुद्धि की, विवेक की। देखिएगा किसी व्यक्ति के जीवन काल में इसका कितना महत्व है, ये हम सभी लोग जानते हैं ना। किसी व्यक्ति की आयु अगर बहुत लंबी हो, लेकिन व्यक्ति का जो विवेक है, मन है, वो संतुलित ना हो, बुद्धि संतुलित ना हो, तो वो लंबी आयु किसी काम की नहीं होती है। किसी के घर में कितना भी सुख हो, संपदा हो, भाग्य उसका कितना भी अच्छा हो और सब कुछ पड़ा हुआ हो, लेकिन व्यक्ति का मन अस्थिर हो, कलह योग हो और कहीं ना कहीं बृहस्पति कमजोर हो और मस्तिष्क की रेखा इस प्रकार से हो, तो ये चीजें बिना काम की होती हैं। अगर आपका बौद्धिक स्तर बहुत अच्छा है और कहीं ना कहीं कलह योग नहीं बन रहा है, चीजें व्यवस्थित हैं, आपके पास बहुत कम भी होगा ना, उसी में आप आनंद से रह सकेंगे और जीवन स्वर्ग के समान होगा। ये दिखाता है। यहाँ पे देखेंगे, यहाँ पे कम से कम जो है अड़तालीस से पचासवें बावनवें वर्ष के बीच में थोड़ा संभल के रहना चाहिए आपको, दिमाग का ध्यान रखना चाहिए, ठीक है ना। ये डिप्रेशन में व्यक्ति को बहुत ज़्यादा ले जाता है। और कभी-कभी मैंने देखा मस्तिष्क से संबंधित बीमारियां व्यक्ति को लग जाती हैं। इसके लिए क्या करना चाहिए? एक तो खान पान पे ध्यान देना चाहिए, दूसरा ऐसे लोगों को डिप्रेशन से और आलस्य से बचना चाहिए। दिमागी कसरत ऐसे लोगों को हमेशा करनी चाहिए, किसी विशेषज्ञता की सलाह ले और दिमाग की कसरत जरूर करें, अन्यथा 48 से लेके 50वें वर्ष के बीच में कहीं ना कहीं मस्तिष्क से संबंधित परेशानियां रह सकती हैं। और विशेषतर जो है जैसे सर वाला भाग है, कुछ लोग नहाने वगैरह में जो है बहुत परहेज करते हैं, नहीं नहाते हैं तो पसीना वगैरह जम जाता है, जिसके कारण कहीं ना कहीं चीज़ें बिखर जाती हैं। या बाल वगैरह अगर किसी के सफ़ेद हो गए हों तो नाना प्रकार के जो है केमिकल चीज़ें लगाता है, तो ये चीज़ें बहुत ज़्यादा असर करती हैं, ठीक है ना। तो आपको इनसे बचना है। एक तो जो मस्तिष्क वाला भाग है उसको हमेशा साफ सुथरा रखें, ठीक है ना। दूसरा, नेचुरल चीज़ों का प्रयोग करें। और तीसरी, थोड़ा सा डिप्रेशन से दूर रहें, और ये ज़रूरी है, अन्यथा जो है दिमागी प्रॉब्लम ये बता रहा है कि कहीं ना कहीं 48 से 50वें के बीच में आ सकती है। ये आगाह कर रहा, ज़रूरी नहीं होगा। ये कह रहा अगर आप ठीक रहेंगे तो चीज़ें नहीं होंगी, हथेली केवल आगाह करती है, ठीक है ना। ज़्यादातर मैंने जो लोग देखे हैं ऐसे बीच में टूटी है या इस प्रकार से बकर ऐसा वृत्त बना है, ये इस प्रकार से है, तो दिमाग बहुत विचलित रहता है। और कुछ लोगों का मैंने शारीरिक व्याधि भी देखी है, ठीक है ना। लेकिन ज़रूरी नहीं होगा, ये फिर से कहूँगा, हथेली पहले बता लेती है कि ये चीज़ घटित हो सकती है, इसका आप अगर निदान करेंगे तो चीज़ें घटित नहीं होंगी। आप फिर क्योंकि आगे ठीक है, छूट नहीं रही है, टूट नहीं रही है, माने आगे बहुत अच्छा रहेगा, लेकिन बीच में 2-4 साल जो है इससे जूझना पड़ सकता है। लेकिन ये जूझना नहीं पड़ेगा अगर आप ठीक रहेंगे तो, अपनी दिनचर्या को ठीक रखेंगे, ठीक है ना। 2-3 चीज़ें हैं। एक चीज़ और दिखाई दे रही है यहाँ पे, मणिबंध का क्षेत्र आप देखेंगे बहुत ज़्यादा दूषित अवस्था में है। जो रेखाएं हैं मणिबंध की प्रमुख रेखाएं, उनको तो बहुत ध्वस्त कर रही हैं ये छोटी-छोटी रेखाएं, आपस में कटकटाव की स्थिति में है। ऐसे में व्यक्ति निश्चित रूप से जीवन में किसी न किसी चिंता में रहता है, कोई ना कोई चिंता बनी रहती है और ऐसे जीवन, ऐसे व्यक्ति के जीवन में उलझने बहुत ज़्यादा रहती हैं, कन्फ्यूजन की स्थिति रहती है, दुविधाओं की स्थिति को ये जन्म देता है और उसके कारण संघर्ष रहता है। इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया व्यक्ति को जरूर करना चाहिए और अपने इष्ट देव की पूरी शरणागति होना चाहिए, समर्पण रखना चाहिए। ईश्वर बहुत सुंदर ऐसे लोगों के साथ करता है, श्रेष्ठ सफलता दिलाता है, लेकिन तब जब पूरी शरणागति हो। अब ये भी तो मालूम होना चाहिए मेरे इष्ट कौन है, ये कौन बताता है? हथेली कैसे बताती है देखते हैं। यहाँ पे देखिएगा, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, ये आपकी हृदय की लकीर है, ठीक। इसमें ऊपर की तरफ हर समय रेखाएं दिखाई दे। एक चीज का ध्यान रखिएगा, धन संबंधी ध्यान।
चाहे रिश्ता बाहर का हो चाहे कोई भी हो, बहुत बड़ी मात्रा में अमाउंट न फंसाए, पैसा वापस नहीं आएगा। लाख कोशिश कर ले, मना नहीं होगी उस तरफ से, आज देंगे कल देंगे, ये चीज़ हो गई वो चीज़ हो गई, लेकिन पैसा वापस नहीं आएगा। तो इस तरह का ध्यान रखें। भावनाओं में आके, जल्दबाजी में और इमोशनल होके बहुत बड़ी मात्रा में धन को न फंसाएं, ठीक है ना, वो रहे, थोड़ा सावधान रहे। अब ये रेखा कहाँ जा रही है? आपकी रिंग फिंगर, सॉरी इंडेक्स की फिंगर और आपकी मिडिल के फिंगर के बीच में। इस पे प्रभाव किसका पड़ रहा है? देवगुरु बृहस्पति का, जो अपने हथेली में बैठने वाले प्रथम आचार्य हैं, और भाग्य स्थान शनि का, दोनों का बलाबल आ रहा है। क्या कह रहा है? एक तो कल्पनाओं में रहने वाले व्यक्ति हैं आप, कल्पनाओं में ही ज़्यादातर जीवित हैं, और आलस्य ऊपर से है, कलह का योग ऊपर से है, ऊपर से महत्वाकांक्षा बहुत ज़्यादा है, सोच वर्तमान समय में बहुत आगे बढ़ने की हो रही है, गुरु का प्रभाव पड़ रहा है, जिसके कारण जो आपकी इच्छा है वो कहीं ना कहीं एक टॉप लेवल, एक सर्वश्रेष्ठतम प्रतिष्ठित स्तर पे पहुंचने की हो रही है। शनि का प्रभाव पड़ रहा है, आपको कहीं ना कहीं लग रहा है कि यार अब आगे बढ़ने के लिए कोई हथकंडा इस्तेमाल क्यों ना पड़े, करना पड़े, करेंगे, किसी का इस्तेमाल क्यों ना करना पड़े, करेंगे, इन किन प्रकार जो भी आपसे हो जाए वो करेंगे, ये यहाँ पे सोच दिखाई दे रही है। लेकिन व्यक्ति क्या है? देवता के समान है, मानी छल कपट नहीं है, ये निश्चित तौर पे यहाँ पे दिखाई दे रहा है। अब दूसरी बात देखें, हमने जीवन रेखा को, हृदय रेखा को देख लिया है। अब इष्ट देव देखें, इसमें ये एक रेखा इस तरह से बन रही है और आप देखेंगे ये यहाँ पे एक विष्णु का तिलक बना रहा है। आपके जो इष्ट हैं वो स्वयं नारायण हैं, भगवान विष्णु। आपके ऊपर जो साक्षात कृपा है वो भगवान बद्री विशाल जी की है, इस भूवैकुंठ धाम के जो स्वामी हैं, इनकी साक्षात कृपा आपके ऊपर है। और अगर देखेगा ये चिन्ह इतना सुंदर है और बहुत कम हथेली में पाया जाता है। अगर आप निश्चित तौर पे अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करेंगे और अच्छी राह पर चलेंगे तो जिस भी काम को आप करना चाहेंगे उसमें अवश्य आपको सफलता मिलेगी और आपको हराना आपके विरोधियों के लिए कतई संभव नहीं रहेगा। इसके अलावा निश्चित तौर पे इस चिन्ह की वजह से आप समाज में खूब लोकप्रियता को और सम्मान को भी पाएंगे। अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से एक आप हैं। और जो आपका सुंदर समय शुरू हो रहा है वो शुरू हो रहा है बयालीसवें वर्ष से।
तब तक तो कठिनाइयाँ हैं, लेकिन सुंदर समय शुरू होता हुआ दिखाई दे रहा है और कहीं ना कहीं सरकारी नौकरी के योग भी बन रहे हैं। राजयोग का भोग भी दिखाई दे रहा है जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से। लेकिन फायदा तब होगा जब अपने इष्ट के प्रति पूर्ण समर्पण रहेंगे। दूसरी बात, एक बात ध्यान दीजिएगा, विष्णु चिन्ह है, अपने स्वार्थ या अपने परिवार के स्वार्थ की पूर्ति के लिए यदि गलत कार्य करते हैं, गलत राह पर चलते हैं, तो फिर यही चिन्ह आपको रसातल की ओर ले जाएगा और उससे उभरना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। ये आपकी हथेली कह रही है। जीवन रेखा, जीवन रेखा कहीं ना कहीं जो है इस तरह से यहाँ पे जारी है और यहाँ पे इस तरह से बन रही है। देखिएगा, जीवन में जो तरक्की ज़्यादा लिखी है जीवन काल के बयालीसवें वर्ष के बाद, जन्म स्थान से दूर तरक्की है। जन्म स्थान में बहुत ज़्यादा तरक्की नहीं दिखाई दे रही है। जीवन में श्रेष्ठ स्तर तक तो पहुंचेंगे, लेकिन उसके पीछे बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम और उतार चढ़ाव, कई बार अस्थिरता का सामना भी आपको जीवन में करना पड़ेगा। और एक बात गांठ बांध के रख ले कि आपकी मिडिल की फिंगर कहीं ना कहीं सूर्य की उंगली की तरफ झुकती हुई दिखाई दे रही है। जब बहुत ज़्यादा मेहनत करेंगे, बहुत ज़्यादा परिश्रम करेंगे, तब जाके चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। सरलता से, सहजता से सफलता नहीं है। सफलता कितनी ही बड़ी हो, जितनी बड़ी आप चाहते हैं उतनी बड़ी होगी, लेकिन उसके पीछे आपकी गहरी मेहनत और कड़ा परिश्रम रहेगा, तब जाके सफल होंगे। अब देखिएगा, यहाँ पे अगर आप देखते हैं तो आपकी करियर और धन की रेखा इस तरह से जाती हुई और एकाएक हृदय रेखा में समाहित हो रही है। क्या बता रहा है? जल्दबाजी में और भावनाओं के वशीभूत होकर अगर गलत निर्णय ले लेते हैं तो स्वयं के विकास को, स्वयं की प्रोग्रेस को, स्वयं की डेवलपमेंट को अवरुद्ध कर लेंगे और फिर उस डेवलपमेंट को, उस प्रोग्रेस को नहीं पाएंगे। तो थोड़ा सोच समझकर डिसीजन लें और भावनाओं में आके कभी भी डिसीजन न लें। दूसरी, आपको महालक्ष्मी की पूजा जरूर करनी चाहिए। इस प्रकार से जो करियर और धन की रेखा होती है, ऐसे लोगों को बना बुना काम, बना बनाया काम बाधित हो जाता है, कार्यों में रुकावटें ज़्यादा आती हैं।
ठीक है ना, अड़चने ज़्यादा आती है, विलंबता ज़्यादा आती है और करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी नहीं आ पाती है। तो इसको क्या करना है, दिव्य योग ध्यान क्रिया और साथ में महालक्ष्मी की रात्रि की पूजा व्यक्ति अगर करता है तो कुछ ही समय बाद अगर आप देखेंगे तो करियर और धन की रेखा प्रैक्टिकल रूप से आपको इस तरह से साफ सुथरी दिखेगी और इसका प्रभाव जीवन में निश्चित रूप से पड़ेगा। करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी आनी शुरू हो जाएगी, प्रतिष्ठा आनी शुरू हो जाएगी। अब देखिएगा यहाँ पे ये आपका अंगूठा है। अंगूठे में आप देखेंगे कि एक रेखा, दो रेखा और तीन रेखा, एक, दो और तीन। जीवन काल के बयालीसवें वर्ष से निश्चित तौर पे कहीं ना कहीं अचानक जीवन में तरक्की को ये दिखा रहा है। धन है, प्रतिष्ठा है, मान सम्मान है, सभी चीजों में ये बढ़ोतरी को दिखा रहा है। निर्धन नहीं रहेंगे, गरीब नहीं रहेंगे, लेकिन जब आपके व्यक्तित्व ऐसा भी है कि जब आप थोड़ी भी कठिनाई आए तो बहुत ज़्यादा घबरा जाते हैं, ठीक है ना, आलस्य भी बहुत ज़्यादा है, लेकिन अगर थोड़ी भी सफलता पाएंगे तो ईगो प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ जाएगी। अपने मस्तिष्क शक्ति और अपनी योग्यता से आपको इससे थोड़ा संभल कर रहना चाहिएगा। क्यों? क्योंकि साथ साथ में धार्मिकता भी आएगी, आप बहुत ज़्यादा धार्मिक भी हो जाएंगे, धर्म कर्म के कार्यों में भी बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेंगे, दान पुण्य से संबंधित चीजों में ये योग अच्छा दिखा रहा है। बयालीसवें वर्ष के बाद से धन के लिए अंगूठा बहुत अच्छा है, व्यवसाय इत्यादि चीजों को दिखा रहा है। नौकरी से ज्यादा क्या है, व्यवसायिक चीजों को दिखा रहा है। व्यवसाय में आपको विशेष सफलता की प्राप्ति को भी ये यहाँ पे दिखाता हुआ नजर आ रहा है। तो ये आपका अंगूठा है। बयालीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं सुंदर योग है। नौकरी करना चाहेंगे तो नौकरी में भी कहीं ना कहीं सफलता है और सबसे बड़ी सफलता बिजनेस में है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, अंगूठे का जो नीचे का ये भाग है, ये है शुक्र का पर्वत। ये शुक्राचार्य जी हैं और हमारी हथेली में बैठने वाले सेकंड आचार्य हैं। दैत्यों के गुरु हैं, देवताओं के नहीं हैं, दैत्यों के गुरु हैं, राक्षसों के। लेकिन ये भगवान शंकर के शिष्य हैं, इस बात का ध्यान रखना। और कला, सौंदर्य, सुंदरता, इन सब चीज़ों के लिए और एक सुखद जीवन जीने के लिए हमारी हथेली में इनका पुष्ट और सुंदर होना जरूरी है। आपकी हथेली में ये सुंदर रूप में उभरे हुए दिख रहे हैं, तेजोमय अवस्था में भी है, आपको ये तेजस्वी बना रहे हैं।
अपने को मेंटेन रखना, अपनी पर्सनैलिटी पर ध्यान देना, अपने को सज संवर कर रखना, नई चीज़ों के प्रति रुझान रहना, नए फैशन के प्रति, बाजार में जो नई चीज़ें हैं उनके प्रति आकर्षण ज़्यादा रहेगा। भौतिक सुख सुविधाओं की तरफ भी कहीं ना कहीं जो है रुझान ज़्यादा बनेगा। और यहाँ पे वर्टिकल लाइनें भी हैं, कहीं ना कहीं अपने कार्य के प्रति जुझारूपन रहेगा। जिस कार्य को हाथ में ले लेंगे, जब तक छोड़ेंगे नहीं, जब तक पूरा नहीं होगा छोड़ेंगे नहीं, ऐसा व्यक्तित्व तो भी आपका उभर कर आने वाला है। लेकिन वर्तमान समय में अगर देखें तो ये बहुत ज़्यादा उभरा हुआ दिखाई दे रहा है और बृहस्पति का पर्वत कहीं ना कहीं जो है शनि की तरफ झुकता हुआ दिख रहा है। परिवार को लेके कुछ चिंताएं कुछ समय तक बनी रहेंगी, कहीं ना कहीं मानसिक परेशानी भी रहेगी और बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम करने के बाद भी कुछ समय तक अभाव की स्थिति बनी रहेगी और सुख पाना थोड़ा कठिन रहेगा जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक। चाहे वो शारीरिक सुख हो, चाहे वो मानसिक सुख हो, चाहे वो दाम्पत्य जीवन का सुख हो, कहीं ना कहीं उस सुख को भोगने में परिस्थितियां चाहे कुछ भी हो, कठिनाइयां आएंगी। हाँ, उसके बाद परिवार का बहुत अच्छा सुख मिलने वाला है, कुटुंब का सुख मिलने वाला है, लेकिन अभी कुटुंब का भी सुख नहीं है। कुटुंब कहते हैं जैसे भाई बहन है, रिश्तेदारी में कुटुंब जो होता है, उनका सुख यहाँ पे नहीं मिलता हुआ दिखाई दे रहा। उनकी तरफ से कुछ ना कुछ व्यवधान रहेगा, जिससे कहीं ना कहीं मानसिक तनाव की स्थिति रहेगी। जो आत्मविश्वास है वो गिराने का कार्य होगा और कहीं ना कहीं सुख में खंडितता उत्पन्न होगी, जिसके कारण तनाव की स्थिति बनेगी। ठीक है ना। यहाँ पे अंगूठा का ये भाग दिखा रहा है कि भविष्य में संतान के बहुत सुंदर योग है, संतान का सुख भी आपको कहीं ना कहीं मिलेगा। निम्न मंगल रेखा तो है, बहुत सारी रेखाएं काट रही है, ये कंफ्यूजन को, निर्णय लेने की शक्ति को और आत्मविश्वास को कम करते हैं। जो आपका पराक्रम और एनर्जेटिक स्वभाव है वो ऊपरी मंगल के कारण है। दोनों मंगल आपके, ऊपरी मंगल आपका अच्छा है। सूर्य क्रिया के साथ साथ में मंगल की क्रिया को भी साथ में दूंगा। ये शनि की तरफ झुका हुआ है। निश्चित तौर पे परिवार को लेके कुछ समय तक चिंता बनी रहेगी और यहाँ से एक लकीर कहीं ना कहीं यहाँ पे समाहित होती हुई दिखाई दे रही है। शुक्र का पर्वत उठा हुआ है, तो दाम्पत्य जीवन का जो पूरा सुख है उसको भोगने में भी कुछ समय तक कठिनाइयां रहेंगी। यहाँ पे साधारण अवस्था में बैठ गया है, तो अभी ढाई वर्षों तक ये आपके अंदर भी साधारणता देते हुए दिखाई दे रहे हैं, सामान्य सा व्यक्तित्व देते हुए दिख रहे हैं, लेकिन नैसर्गिक गुणों के कारण हंसमुख स्वभाव रहेगा, दयालुता रहेगी, परोपकार की भावना रहेगी। आर्थिक पक्ष अगर आप थोड़ा सजग हो जाएं तो ठीक ठाक रहेगा, लेकिन यश की प्राप्ति के लिए मन में बहुत ज़्यादा झुकाव बना रहेगा, स्वतंत्रता और लीडरशिप की चाह रखने वाला व्यक्तित्व रहेगा। अभी जब तक बृहस्पति साधारण है, शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, इस क्षेत्र में अगर काम करने की सोच रहे हैं तो अभी कामयाबी नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन इनके ठीक होने पर यहाँ पे आप देखेंगे एक चतुष्कोण बनता हुआ भी दिखाई दे रहा है। कामयाबी भी मिलेगी इन क्षेत्रों में और अत्यंत उच्च पद की भी प्राप्ति होने की संभावना भी है। शनि यहाँ पे उठा हुआ है, बेवजह की चिंताएं देता हुआ दिखाई दे रहा है, या कुछ ऐसी वजहें रह सकते हैं जिनके कारण तनाव की स्थिति रहे। कई बार व्यक्ति दुखी सा हो जाएगा, जीवन में सब कुछ होते हुए भी कभी-कभी खुशियों में कमी रहेगी। ये इस चीज़ का दिखा रहा है। सूर्य की हमने बात कर ली, बुध भी अभी जो है अनबैलेंस अवस्था में है, तो व्यक्ति की जो वाणी है वो उतना साधारण रहेगी और व्यापार का मामला है तो मध्यम स्थिति में रहने वाला है। चंद्रमा के बारे में हमने बता ही दिया है, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है तो धर्म के मामले में धार्मिक भावनाएं बहुत अच्छी रहने वाली है, ईश्वर में पूरा पूरा समर्पण की भावना रहेगी। मिडिल फिंगर के बारे में हमने बता दिया है, इनके बीच में गैप है, ये पैंतीसवें वर्ष तक। धन के मामले में तीन चीज़ों में से एक चीज़ रखता है, चाहे खर्चीला स्वभाव रखता है या धन में संघर्ष रखता है या धन के महत्व को व्यक्ति नहीं समझ पाता है, इन तीन चीज़ों में से एक चीज़ रही होगी। देखा जाए तो सभी उंगलियां लगभग हमने देख ली हैं, ये उंगली पूरी तरह से झुकी हुई है, धन कमाने की ललक ज़्यादा रहेगी, इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही है। कहीं ना कहीं या तो अच्छे पद की प्राप्ति होगी या तो कहीं ना कहीं व्यापार के क्षेत्र में जाएंगे, राजयोग बना रही है, ठीक है ना। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपको भेज रहा हूँ। प्रॉपर तरीके से करने की कोशिश करें, निश्चित ही कुछ ही समय बाद आप देखेंगे जीवन में उनका गहरा प्रभाव पड़ता हुआ दिखाई देगा। लेकिन ये इसके ऊपर निर्भर करेगा आप उपाय किस प्रकार से करते हैं और किस एकाग्रता से करते हैं। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। पुनः उपस्थित होऊंगा मैं एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।